नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पे। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती से संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी का Online Adda For Study channel के माध्यम से रियल ऑथेंटिक सबसे पहले दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नई प्राथमिक, इसके अलावा नई जूनियर शिक्षक भर्ती के बारे में, जिसको लेकर यहाँ से जानकारी देखने के लिए मिली है। ये आप सभी को अब देखने के लिए मिलेंगी नए फॉर्मूले के साथ। मतलब कि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती या फिर जूनियर शिक्षकों के जो पदों को भरा जाएगा, अब उनको नए फॉर्मूले के माध्यम से भरा जाएगा। डिटेल में आपको पॉइंट टू पॉइंट जानकारी दी जाएगी, साथ ही आप सभी को प्रूफ के साथ दिखाया जाएगा दो लाख सैंतालीस हजार खाली पदों को भरने के बारे में। दो लाख सैंतालीस हजार पदों पे यहाँ से शिक्षक भर्ती देखने के लिए मिलेगी और नए फॉर्मूले के माध्यम से ही नई शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी होगा। ऐसा मैं नहीं, ऐसा कहना है शासन का। अब ये जो नया फॉर्मूला देखने के लिए मिलेगा वो चाहे बीएड करने वाले अभ्यर्थियों या फिर बीटीसी या फिर टीईटी पास करने वाले अभ्यर्थी, इन सभी के लिए कहीं ना कहीं काफी बड़ी चीजें लेकर आने वाला है। SUPERTET के अंदर कुछ ऐसा आप सभी को देखने के लिए मिलेगा जो कि आज से पहले नहीं हुआ था। डिटेल में हम बात करेंगे एक एक मुद्दे को लेकर, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरुआत करेंगे नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती हो या फिर नई जूनियर शिक्षक भर्ती के बारे में। उत्तर प्रदेश के अंदर लाखों की संख्या में पद खाली पड़े हुए हैं, ये बात किसी से छुपी नहीं है। लेकिन इन पदों को भरने के लिए अब सरकार एक नए फॉर्मूले को अपनाने जा रही है। नए फॉर्मूले के माध्यम से यहाँ पे इन पदों को भरा जाएगा। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं, उत्तर प्रदेश में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती की सीधी भर्ती का विज्ञापन निकाला जाता है और बीएड या बीटीसी या टीईटी क्वालिफाइड अभ्यर्थी सभी नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती में आवेदन कर सकते हैं और परीक्षा में सफल होने वाले अभ्यर्थियों को नौकरी मिल जाती है। लेकिन अगर बात की जाए परिषदीय जूनियर विद्यालयों के अंदर, वहां पे ऐसा देखने के लिए नहीं मिलता है सिक्स टू एट के बारे में। उसमें क्या होता है कि उसके अंदर आप सभी के सामने पहले जो भर्ती का विज्ञापन है वो नहीं निकाला जाता, वहां पे आप सभी का प्रमोशन किया जाता है। मतलब जो पहले से प्राइमरी शिक्षक बने हुए हैं उनमें से कुछ को सहायक अध्यापक बना दिया जाता है और जो जूनियर के अंदर पहले शिक्षक होते हैं उनको प्रधान अध्यापक बना दिया जाता है। इन शॉर्ट अगर कहा जाए तो जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर जो पद भरे जाते हैं वो यहाँ पे प्राथमिक शिक्षकों के माध्यम से ही भरे जाते हैं। लेकिन जो प्राथमिक शिक्षकों के पद खाली होते हैं उनको बड़ी संख्या में शिक्षक भर्ती के माध्यम से भरा जाता है। जैसे कि बीते दिनों, मतलब बीते साल अड़सठ हजार उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का विज्ञापन चार पाँच साल पहले जारी किया गया था। अब वर्तमान में शिक्षक भर्ती को लेकर बड़ी संख्या में पद खाली हैं। इसको लेकर सरकार के माध्यम से जानकारी भी दी गई है कि लगभग प्राइमरी स्कूलों के अंदर ढाई लाख से ज़्यादा शिक्षकों के जो पद हैं वो खाली पड़े हुए हैं। और इसमें आप सभी को प्रूफ के साथ आगे मैं जानकारी दूंगा और साथ ही इस नए फॉर्मूले से क्या प्रभाव पड़ेगा इसको लेकर भी हम आगे बात करेंगे। लेकिन पहले समझ लेते हैं शिक्षक भर्ती को लेकर दी गई जानकारी के बारे में।
अगर आपने आज के समाचार पत्र पढ़े होंगे तो आप सभी ने देखा होगा, अगर नहीं पढ़े तो आप लखनऊ का एडिशन डाउनलोड करें, हिंदुस्तान का, वहां पे आप सभी को इस प्रकार की जानकारी देखने के लिए मिलेगी। ये आज ही का समाचार पत्र है जिसमें लिखा हुआ है कि प्राइमरी स्कूलों के अंदर शिक्षकों की पदोन्नति के लिए अब नए सिरे से नीति बनाई जाएगी। नई नीति में प्राइमरी स्कूलों से तीन साल में ही अध्यापकों की पदोन्नति देने का प्रस्ताव है। साथ ही पदोन्नति के बाद इन्हें प्राइमरी के हेडमास्टर भी बनाया जाएगा। अब तक सहायक अध्यापक या फिर अध्यापक के पद पर पदोन्नति पाने वाले उच्च प्राइमरी स्कूलों में सहायक अध्यापक के पद पर भेजा जाता रहा है। पदोन्नति में अगर बात की जाए तो पाँच सालों का अंतराल भी देखने के लिए मिलता है। लेकिन सबसे ज़्यादा काम की जो बात है वो आप सभी के लिए यहाँ पे है नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर कि प्रदेश के प्राइमरी स्कूलों के अंदर शिक्षकों के लगभग अगर बात की जाए तो यहाँ पे जो खाली पदों की संख्या है वो ढाई लाख से ज़्यादा है और इन ढाई लाख खाली पदों को भरने के लिए सरकार नए फॉर्मूले पर विचार कर रही है। दो जानकारी आपको यहाँ से मिलती है। पहली जानकारी ये कि प्राथमिक स्कूलों के अंदर ढाई लाख से ज़्यादा शिक्षकों के पद खाली हैं। अब ये जो ढाई लाख पद आपको देखने के लिए मिलते हैं वो प्राथमिक और जूनियर दोनों के मिलाकर होते हैं, पहला। दूसरा, यहाँ पे शिक्षा मित्र अनुदेशकों को जोड़कर भी बताया जाता है। उसकी वजह यह है कि शिक्षा मित्र अनुदेशक यहाँ पे एज ए शिक्षक काउंट नहीं किए जाते हैं, ये आप भी जानते हैं। तो यहाँ पे प्राथमिक स्कूलों के अंदर ढाई लाख से ज़्यादा शिक्षकों के पद खाली है, मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। दूसरी जानकारी यहाँ से देखने के लिए मिलती है कि सरकार ढाई लाख से ज़्यादा खाली पदों को भरने के लिए सरकार नए फॉर्मूले पर विचार कर रही है। मतलब यह है कि अगर इन पदों को भरा जाएगा तो सरकार के माध्यम से एक नया फॉर्मूला आप सभी के सामने लाया जाएगा और उसके माध्यम से इन पदों को भरने को लेकर सरकार के माध्यम से विचार किया जा रहा है। अब ये नया फॉर्मूला क्या होगा इसको लेकर मैं आगे बताता हूं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं पदों की संख्या के बारे में जानकारी। नहीं तो आप कहोगे कि आपने पदों की जानकारी नहीं दी, समाचार पत्र में लिखा है ढाई लाख पद, लेकिन ढाई लाख पद कैसे खाली है समझिए। और मैं आपको जो भी बताऊंगा ऑथेंटिक माध्यम से ही बताऊंगा। यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा ये अहमद जी है जो कि एआरपी है। एआरपी का मतलब क्या होता है गूगल में सर्च कीजिए, अकेडमिक रिसोर्स पर्सन। ये बेसिक शिक्षा विभाग के अंदर एक पोस्ट होती है जिसको यहाँ पे रखा जाता है, अधिकारी से नीचे हम अधिकारी लेवल की पोस्ट कह सकते हैं, जिनके माध्यम से बेसिक विद्यालयों के अंदर तमाम योजनाओं को, तमाम चीज़ों का ध्यान रखा जाता है और सरकार के सामने पेश किया जाता है। तो यहाँ पे उनके माध्यम से जानकारी दी गई है हाल ही में कि सीटों को लेकर जो भ्रम फैलाया जा रहा है उसको लेकर कल यहाँ से साफ कर दिया गया है। प्राथमिक स्कूलों के अंदर पदों की अगर बात की जाए तो पाँच लाख अस्सी हज़ार चौरासी पद सृजित हैं। कुल नियमित अध्यापकों की जो संख्या है वो तीन लाख बत्तीस हज़ार सात सौ चौंतीस है। यहाँ पे नियमित का मतलब समझते हो जिनको परमानेंट शिक्षक के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे शिक्षा मित्र अनुदेशकों को जोड़ने की बात नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पे शिक्षा मित्र अनुदेशकों को अगर एज ए शिक्षक काउंट ना करें तो उत्तर प्रदेश के प्राथमिक स्कूलों के अंदर दो लाख सैंतालीस हजार तीन सौ पचास जो पद है वो खाली हैं। और ये आंकड़ा सरकार के माध्यम से कोर्ट में पेश किया गया था जब हाल ही में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर सुनवाई देखने के लिए मिली थी।
तो आज के समाचार पत्रों में निकली बात कि ढाई लाख से ज़्यादा शिक्षकों के पद खाली और पूरे तरीके से सही है, और जो यहाँ पे डाटा दिया गया है वो पूरे तरीके से ऑथेंटिक है। तो मतलब साफ है कि उत्तर प्रदेश के अंदर इतने पद खाली हैं, भर्ती का विज्ञापन कितने पदों पर जारी होगा ये देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि प्राथमिक के अंदर इक्यावन हज़ार पद पहले से खाली पड़े हैं। इसके अलावा जब जूनियर में प्रमोशन हो जाएंगे तो ये पदों की संख्या और ज़्यादा बढ़ जाएगी, और शिक्षा मित्र अनुदेशकों के पदों को ना जोड़ें तो इतना आंकड़ा आप सभी के सामने जिसपे नई नियमित शिक्षकों की जो भर्ती है वो होनी चाहिए। लेकिन अगर बात की जाए नए फॉर्मूले के बारे में, तो यहाँ पे जो जानकारी दी गई नए फॉर्मूले को लेकर वो ये है कि जो पदोन्नति को लेकर फॉर्मूला बनाया जाएगा वो यहाँ पे नया फॉर्मूला देखने के लिए मिलेगा, पहला। दूसरा, जो SUPERTET के माध्यम से पद भरे जाएंगे तो SUPERTET के अंदर भी बदलाव के संकेत सरकार के माध्यम से दिए गए। यहाँ पे लिखी बात पूरे तरीके से साफ है कि प्रदेश के प्राइमरी शिक्षकों के खाली पड़े हुए पदों को भरने के लिए सरकार नए फॉर्मूले को लेकर विचार कर रही है। तो ये जो आपको नया फॉर्मूला देखने के लिए मिलेगा वो नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के अंदर कई बड़े बदलाव भी आप सभी के सामने लेकर के आने वाला है, क्योंकि आप जानते हैं कि अब तक ये जो आपकी भर्ती होती थी पीएनपी के माध्यम से होती थी, लेकिन अब इसका जिम्मा नए आयोग के पास भेजा जाएगा। तो नए आयोग के पास जाने से कहीं ना कहीं SUPERTET के अंदर कई बड़े बदलाव आपको देखने के लिए मिलेंगे जब नए आयोग के यहाँ से पूरे तरीके से नई नियमावली जारी कर दी जाएगी। तो SUPERTET में बदलाव होने से कहीं ना कहीं बीएड और बीटीसी करने वाले अभ्यर्थियों को थोड़ा सा झटका लगेगा, क्योंकि अपनी तैयारियों के मुताबिक उनको बदलाव करने पड़ेंगे। तो ऐसे में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर शासन के माध्यम से बड़े बदलाव के संकेत दे दिए गए हैं। जब नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर नए आयोग के माध्यम से तैयारी की जा रही थी तभी आप सभी को बताया गया था निश्चित तौर पर SUPERTET के अंदर कई बदलाव देखने के लिए मिलेंगे और पाठ्यक्रम के अंदर भी आपको बदलाव देखने के लिए मिल सकता है, जिससे कहीं ना कहीं और भी आप सभी की जो तैयारियां प्रभावित हो सकती हैं। लेकिन ये बात पूरे तरीके से साफ है कि दो लाख सैंतालीस हज़ार प्राथमिक शिक्षकों के पद खाली हैं। सरकार नए फॉर्मूले पर विचार कर रही है इन पदों को भरने के लिए, और आप सभी के लिए थोड़ा सा मुश्किल ये होगा कि आने वाले समय के अंदर SUPERTET के अंदर बड़े बदलाव को लेकर सरकार के माध्यम से संकेत साफ कर दिए गए हैं, क्योंकि वो नए विज्ञापन को नए फॉर्मूले के माध्यम से कराने वाले हैं। अब देखना यह होगा कि इस नए फॉर्मूले के अंदर कौन-कौन से मुद्दे होते हैं। अगर आपके मन में अभी भी कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं और अपनी तैयारी मोटिवेशन के साथ करते रहें। आने वाली नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जब भी जारी होगा बहुत कुछ नया लेकर के आएगा। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.